तो आज हम लोग Albert Einstein International Scholarship test के बारे में जानने वाले है उसकी basic details को तो इसे organize all India council for technical skill development ने किया है तो इसका basic motto यही है कि development और technologies को और आगे बढ़ाना तो इसे promote करने के लिए इस competition को organize किया गया है तो जो कि यह इस साल होने वाला है तो इसका मतलब हम लोग सबसे पहले जान लेते है eligibility criteria क्या है मतलब योगता क्या है इसमें participate करने के लिए तो यहाँ पर लिखा हुआ है school या college कोई भी student यहाँ पर ले सकते है कोई भी school के जिसका age 10 से 24 साल के बीच में होगा और यहाँ पर सिर्प एशिया यूरोप ऑस्ट्रेलिया नौर्थ एमरिका और साथ एंफरिका continent के candidate ही apply कर सकते हैं इसके लावा कोई नहीं कर सकता है और application इसमें कितने हिलाव होंगा है लोग इसमें participate कर सकते हैं तो यहाँ पर देखिए every year मतलब पांच लाग स्ट्रेंट को apply करते हैं और उसमें सब्सक्राइब को ही selected किया जाएगा और bankis आपको rejected कर दिया जाएगा एक इस basis पर rejected होगा यह नहीं पता लेकिन उनके पैसे को refund कर दिया जाएगा तो यहाँ पर आपका reward आ जाता फर्स प्राइस आपका यहाँ पर आ गया है एक आप पर्मनेंट मेंबर बन जाएंगे All India Council for Technical Skill Development with industry professional के साथ a chance to various chance to attain various technical event organized by AISTSD मतलब बहुत सारे organization मतलब जितने भी webinar होंगे इनके वहाँ पर आपको उस events में participate करने का मौका मिलेगा और यहाँ पर innovation को आप उनके website पर आपकी innovation को represent भी किया जाएगा तर आपको यहाँ पर future में कभी इनसे help मिल सकती है कोई भी आप अगर innovation करता है इन technology में यहाँ पर आपको resume में यहाँ पर आपका strong होना चाहिए आप यहाँ पर jobs भी मिल सकती industrial certificate आपको यहाँ पर मिलने वाला है उसके बाद आपका यहाँ पर schedule की एक्जाम होने कभ वाला है तो मैं आपको बता दूए एक्जाम आपका देखिए हाँ पर पहला है last date of registration तो आपका यह दिसंबर तक मतलब 31 दिसंबर 2021 तक registration होगा फिर online exam इसका 24 January 22 यानि next year है फिर रिजल्ट आपका 10 फरवरी को है फिर online interview भी होगा इसका जो की 20 फरवरी को है और final result जो है इसका निकलेगा 27 February को तो exam का format आपका online होने वाला जो की घर में होगा और live interview होने वाला only top 20 student will get chance for online interview वी स्टुएंट को ही मिलेगा और three will be selected and result उसका declare होने वाला कोशन की स्टैप होंगे objective question answer mcq होने वाला है यहां पर you will get the exam and exam date and time slot and online exam link before and exam on your register contact number through the SMS so we will keep checking our SMS whenever अबर तो यहां पर आपको message आगा कि आपका exam कब होने वाला exam आपका 45 minutes का होने वाला question 30 होंगे अब यहां पर आपको apply कैसे करना यहां पर आपको online form भड़ना इसका यहां पर आपको लिंक दे दूगा मैं इस पूरे यह वेबसाइट का आप यहां पर चाहिए पिलप कर सकते हैं यहां पर 25 रूपीज आपका लगने वाला है यहां पर आपको hall ticket मिलने वाला है अब यहां पर देखिए कभी-कभी hall ticket spam वाले box में भी आ जाता है तो यहां पर आप चेक कर सकता है अगर नहीं आता है तो आपका syllabus देखिए है group 1, group 2, group 3 के हिसाब से divided के है क्लास 10, age है आपका 10 to 13, 14 to 17, 18 24 के हिसाब से आपका यहां पर age group में syllabus divided है यहां पर syllabus पर आप download का सकता है syllabus का link में दिस्रिप्शन में दिया हुआ है तो मैं आप syllabus एक दिखा दता हूं group 1 का syllabus है आपका यह देखिए ग्रूप 1 का syllabus आपका नम्मर सिस्टम, HCF, profit and loss, ratio, proportion, chain rule, time and work, time and calendar, comparing quantities यह आपका हो गया 8 topics आने वाला है इसमें एक chapter chapter और second का है group 2 का आपका average, simple interest, chain rule, profit and loss, ages, train, speed and distance, time and work यह प्रॉब्लम्स आने वाले है इसमें और 3 का है आपका true discount percentage, chain rule, profit and loss, age, train, speed and distance, time and work तो इस तरह से यह आपके syllabus आने वाले हैं से Albert Einstein International Scholarship test में तो आयोब आपको इसकी basic details पता चल गया होंगा इसमें कैसे participate करना इस पर भी मैं एक video बनाऊंगा और इसे sample papers के बारे में आपको बताने वाला हूँ तो चैनल को subscribe कर लें ताकि आगे आने वाली videos के बारे में आप जान सेके थैंक्यों for watching and do not forget to subscribe my channel